तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं mobikwik credit card UPI feature की। अगर आप लोग अपने credit card की लिमिट ज़्यादा बैंक वगैरह में ट्रांसफ़र करते हो, उसके बाद यूपीआई ट्रांजेक्शन वगैरह करते हो, तो इससे बढ़िया है कि आप लोग डायरेक्ट अपने credit card को यूपीआई से लिंक कर लो और उसके बाद आप जो भी ट्रांजेक्शन करना चाहो वो डायरेक्ट अपने credit card से कर सकते हो। जो कि गाइस सभी आप लोग अपने credit card को लिंक करते हो और उसको यूज करते हो तो आप लोगों को यहाँ पे कैशबैक वगैरह भी काफ़ी मिल जाएंगे, जो कि mobikwik पे काफ़ी सारे ऑफर भी चलाए जा रहे हैं। लेकिन यहाँ पे एक कंडीशन है कि आप जो भी credit card लिंक करोगे वो रुपए का कार्ड होना चाहिए, यानी कि रुपए credit card को यूपीआई से लिंक करके आप उसकी लिमिट किसी को भी ट्रांसफर कर सकते हो, किसी UPI id, किसी बैंक में, या फिर किसी भी क्यूआर कोड को स्कैन करके उस पर अपने credit card की लिमिट से पेमेंट कर सकते हो। ठीक है, तो उसके लिए गाइस आप लोग यहाँ पे एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे, जो कि आप लोग यहाँ पे किसी भी ऑप्शन पे जा सकते हो। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो UPI transfer का ऑप्शन आ रहा है, ये UPI transfer का ऑप्शन आ रहा है, या फिर स्कैन एनी क्यूआर का ऑप्शन आ रहा है। तो आप दोनों में से किसी भी ऑप्शन पे जा सकते हो, दोनों जगह आपको ऑप्शन मिल जाएगा credit card को लिंक करने का एंड credit card से पेमेंट करने का। तो इन दोनों में से किसी भी ऑप्शन पे आप लोग क्लिक कर देंगे। उसके बाद गाइस आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा। आप यहाँ पे गाइस आप लोग अपने credit card की लिमिट किसी को भी ट्रांसफर कर सकते हो, यानी कि आप अपने बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो, किसी भी UPI id में ट्रांसफर कर सकते हो, या फिर किसी क्यूआर कोड को स्कैन करके उस पर भी credit card से पेमेंट कर सकते हो, और किसी का मोबाइल नंबर भी एंटर करके उस पर भी आप लोग पेमेंट कर सकते हो। जिस भी UPI अकाउंट से वो मोबाइल नंबर लिंक होगा, ऑटोमेटिक वहां पे UPI id उठा ली जाएगी और आपको credit card का ऑप्शन दे दिया जाएगा, जैसे कि आप अपने credit card से वहां पे पेमेंट कर पाएंगे। चलिए एक मोबाइल नंबर एंटर कर लेते हैं और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ जो भी यूपीआई से लिंक होता है मेरा ये मोबाइल नंबर, वो अकाउंट यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, मोबाइल नंबर को डायरेक्ट सेलेक्ट करने के बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हो कि मेरा मोबाइल नंबर आ चुका है और नीचे UPI id आ चुकी है, यानी कि मेरा मोबाइल नंबर और मेरी UPI id आ चुकी है, जो कि मेरा ये मोबाइल नंबर डायरेक्ट भीम एप्लीकेशन से लिंक है। तो यहाँ पे mobile number at the rate UPI यानी कि यूपीआई से जो लिंक है वो डायरेक्ट यहाँ पे आईडी इसने उठा लिया। ठीक है, अब यहाँ पे आपने क्या करना है कि अमाउंट एंटर कर देना है, कितना अमाउंट ट्रांसफ़र करना चाहते हो इस UPI id में अपने credit card से। तो आपने अमाउंट एंटर करके सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। ठीक है, कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद इस यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। एक तो यहाँ पे आपका bank account कोई लिंक होगा तो वो आ जाएगा, जैसे कि अभी मेरा कोई भी अकाउंट यहाँ पे लिंक नहीं है। ठीक है, उसके बाद इस नीचे देख सकते हो वॉलेट एंड credit card का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, जिस पे गाइस आपको चार्जेस देने होंगे। इस चीज़ का ध्यान रखिए कि अगर आप अपने credit card को यहाँ पे लिंक करते हो और किसी को भी पेमेंट करते हो credit card से, तो उस पर गाइस आप लोगों को चार्जेस देने होंगे। जितने चार्जेस आप लोगों को रेंट पेमेंट पे देने होते हैं उतने चार्जेस आप लोगों को यूपीआई ट्रांजेक्शन पे देने होंगे। ठीक है, जो कन्वीनियंस फीस है वो 2.36% की ली जाएगी और टोटल जो अमाउंट है यहाँ पे देख सकते हो एक सौ दो रुपये छत्तीस पैसे मेरे credit card से कटने वाले हैं। यानी कि आप जिस भी credit card से पेमेंट करोगे उससे यहाँ पे दो ढाई परसेंट के चार्जेस एक्स्ट्रा कटेंगे। ठीक है, पहले पे पे क्लिक कर देना है। पे पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आपके जो भी credit card होंगे वो यहाँ पे आ जाएंगे, अगर आपने पहले से ऐड कर रखा है तो। तो add new debit and credit card का जो ऑप्शन आ रहा है आप इस पर क्लिक करके अपने रुपए कार्ड का नंबर वगैरह यहाँ पे डाल के सिंपली ऐड कर लेंगे, यानी कि सिंपली पे पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप लोग पे पे क्लिक करेंगे वैसे ही आपका जो credit card पे OTP वगैरह सेंड करके आप जैसे अपने credit card को OTP वगैरह फिलअप करके वेरीफाई करके पेमेंट कर देंगे, वैसे ही आपका जो कार्ड यहाँ पे लिंक हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगर आप लोग किसी क्यूआर कोड को स्कैन करके उस पर credit card की लिमिट ट्रांसफ़र करना चाहो तो क्या उस पर credit card का ऑप्शन मिलेगा? तो चलिए उसको भी हम यहाँ पे देख लेते हैं। सिंपली स्कैन यानी क्यूआर कोड का जो ऑप्शन आ रहा है तो हम इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद गाइस यहाँ पे मेरे गैलरी में एक क्यूआर कोड पड़ा हुआ है जो कि एक यूपीआई क्यूआर कोड है। तो सेलेक्ट करने के बाद गाइस ये यहाँ पे स्कैन हो जाएगा और यहाँ पे देख सकते हो क्यूआर कोड से इसने UPI id उठा लिया और ऊपर बैंकिंग नेम भी उठा लिया और यहाँ पे बता दिया कि ये आईडी किस एप्लीकेशन की है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो फ़ोन पे की ये आईडी बताई जा रही है, ठीक है, जो कि ये पर्सनल अकाउंट की है। अब यहाँ पे भी गाइस आप लोग अमाउंट डालेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे भी गाइस आप लोगों को सेम ऑप्शन मिलने वाले हैं, यानी कि यहाँ पे सबसे ऊपर अकाउंट मिल जाएगा और यहाँ पे आपको वॉलेट या फिर credit card का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे अगर आपको डायरेक्ट अपने credit card से किसी को पेमेंट करना है किसी मर्चेंट पे, या आप लोग ज़्यादा अपने credit card की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र करते रहते हो तो आप लोग इस ऑप्शन का यूज कर सकते।